ठीक है, welcome back to WazirX hack को लेके एक मेजर update है आज के वीडियो के अंदर, उसके बारे में बात करेंगे। लेकिन आगे बढ़े उससे पहले कुछ व्यूअर्स हैं जो मेरे को रेगुलरली ये भी बोल रहे हैं कि भाई आप वजीरएक्स का इतना update क्यों दे रहे हो। एंड I understand कैसे काफ़ी ऐसे भी व्यूअर्स हैं जिन्होंने यहाँ पर सेल्फ कस्टडी ले रखी थी या बाकी एक्सचेंज को यूज़ करते थे और वजीरएक्स हैक के साथ इंपैक्टेड नहीं है। लेकिन अभी गाइस थोड़ा सा आपको बेयर करना पड़ेगा मेरे साथ, क्योंकि अभी जो ये वजीरएक्स का हैक है ना, इसमें बहुत सारे लोग बहुत बुरी तरह से इंपैक्टेड है, बहुत क्रिटिकल सिचुएशन में है। एंड क्योंकि मेरी रोज बात होती है, कॉन्वर्जेशन होता है, इसलिए मेरे लिए अभी मेरे को पर्सनली ये लगता है कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि मैं वजीरएक्स हैक को लेके एटलीस्ट लोगों को राइट इन्फॉर्मेशन जो है वो शेयर करूं, ताकि उनको यहाँ पर इन्फॉर्मेशन मिलते रहे और साथ में उनको ये भी दिखना चाहिए like we are with them, वो अकेले इस फाइट के अंदर यहाँ पर नहीं है। उसका एक एग्जाम्पल जो मैं यहाँ पर आपको शो करूंगा, पिंटू यादव, जिन्होंने यहाँ पर पब्लिकली ये पोस्ट किया कि 32 डेज से वो यहाँ पर वेट कर रहे हैं। 45% ऑफ द crypto फंड तो हैकर लेके चला गया, लेकिन 55% of crypto fund plus INR जो यहाँ पर फोर्सफुली वजीरएक्स ने यहाँ पर लोगों के रोके हैं, उसके कारण इनकी लाइफ में अभी क्रिटिकल सिचुएशन है, जहां पर दिन में ये ऑफिस के अंदर वर्क करते हैं और रात में इनको अब एज ए डिलीवरी बॉय काम करना पड़ रहा है। क्यों? क्योंकि रिसेंटली इनकी सर्जरी, सर्जरी हुई थी और सर्जरी के बाद डॉक्टर ने इनको बोला था कि 2 महीने का यहाँ पर रेस्ट करना है। लेकिन अभी लाइफ की सिचुएशन ऐसी है, पैसे की जरूरत तो हर किसी को होती है, तो वो पैसे उसी के चक्कर में, उसी जरूरत के चक्कर में, बल्कि इनको रेस्ट करना है तब भी ये दिन में ऑफिस में काम करते हैं और एक्सट्रीम पेन के अंदर रात को एज ए डिलीवरी बॉय काम कर रहे हैं, so that he can provide for his family और फॉर हिमसेल्फ। एंड ये सिचुएशन बहुत सारे लोगों के साथ है, क्योंकि काफी लोग जो है यहाँ पर सेविंग्स रखते हैं, इन्वेस्टमेंट करते हैं, crypto में डालते हैं, लेकिन लाइफ में कौन सी बुरी सिचुएशन कब आ जाए उसका कुछ पता नहीं। और जब वो सिचुएशन आती है, आप जहां पर भी पैसे हो, चाहे सेविंग हो, चाहे आपका घर हो, चाहे crypto हो, सब कुछ बेच बाच के आप उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। और ऐसी बहुत सारी प्रॉब्लम लोगों के साथ यहाँ पर चल रही है। इसी कारण से वी फील इट्स इंपॉर्टेंट कि इस टॉपिक के ऊपर रेगुलरली बात करते रहे, ताकि एटलीस्ट ये प्रेशर जो है बना रहा है एंड वजीरएक्स कुछ एक्शन यहाँ पर ले। ऑल्दो मोस्टली तो वो इग्नोर ही यहाँ पर कर रहे हैं, तो प्लीज़ थोड़ा सा आपको बेयर करना पड़ेगा जब तक कोई कॉन्क्रीट इन्फॉर्मेशन जो है वजीरएक्स की तरफ से यहाँ पर आ जाए। And I do apologise for that in advance. अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन, अगर आप वजीरएक्स हैक के साथ इंपैक्टेड है तो हमने रेगुलरली यहाँ पर सारे updates कवर करे हुए हैं, प्लीज do check it. साथ में आप यहाँ पर भी देखना ये वीडियो कि हैक पॉसिबल कैसे हुआ, कैसे मिस थी, किसकी गलती थी, ये हमने मुदित के साथ किया था जो सी I S O है पॉलीगॉन के, इन्होंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन किया। ये इन्फॉर्मेशन आपको कहीं और नहीं मिलेगी, यू will understand, तो इस वीडियो को डेफिनेटली आप देखना। अब यहीं पर नेक्स्ट मूविंग ऑन, सबसे पहले बात करें हैक्ड फंड्स का स्टेटस क्या है, तो हैकर ने अभी भी ये जो crypto फंड्स है जो चोरी हुए हैं 3 वॉलेट्स के अंदर डिवाइडेड रखे हुए हैं, उसके बाद अभी कुछ एक्टिविटी नहीं हुई है, 2 हफ्ते से ज़्यादा यहाँ पर हो चुका है। जब भी इस चार्ट को देखता हूँ हमेशा मेरे को याद आता है हैकर ने भी 3 वॉलेट के अंदर यहाँ पर crypto को रखने का सोचा, लेकिन वजीरएक्स वाले ऐसे थे कि 45% ऑफ crypto फंड सिर्फ एक ही वॉलेट में यहाँ पर रखे थे।
अब मूविंग ऑन, अगर हम यहाँ पर देखेंगे वजीरेक्स हैक को लेकर एक ड्रामा स्टार्ट हुआ था, ब्लेम गेम। वजीरेक्स वाले बोल रहे थे कि भाई हमारी गलती यहाँ पर नहीं है, निमिनल की तरफ से हुआ है। निमिनल वाले बोल रहे हैं कि यहाँ पर वजीरेक्स के जो साइन थे वहाँ उनकी तरफ से आए और उनके डिवाइसेस जो थे वो कहीं ना कहीं, या लैपटॉप जो थे वो यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज थे। तो उसको लेके वजीरेक्स ने यहाँ पर ये बोला था कि नहीं, हमने चेक कर लिया, हमारे सिस्टम यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज नहीं है, हम फॉरेंसिक के लिए भेजेंगे रिपोर्टिंग के लिए। एंड उसको लेके इन्होंने रिपोर्ट फाइनली पब्लिश करी, जहाँ पर इन्होंने मैंडेट जो यहाँ पर गूगल की सब कंपनी है उसने बेसिकली इसके ऊपर सिक्योरिटी एनालिसिस किया और उन्होंने बोला कि उनके जो लैपटॉप्स थे जिससे साइन किए थे, उसके जो लैपटॉप्स थे उस लैपटॉप वो लैपटॉप किसी भी तरह से यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज नहीं थे। अब इसी को लेकर निश्चल ने भी ट्वीट किया कि निमिनल ने यहाँ पर वजीरेक्स को ब्लेम किया उसके लैपटॉप्स को जल्द फटाफट इंसिडेंट के बाद बिना किसी प्रूफ के, और इसी कारण से हमने बेस्ट फॉरेंसिक टीम को यहाँ पर हम लेके आए जो गूगल की सब कंपनी है यहाँ पर। एंड उसके बाद फॉरेंसिक एनालिस्ट के बाद ये पता चला कि ये जो लैपटॉप थे वो यहाँ पर कॉम्प्रोमाइज नहीं थे जब लैपटॉप के ऊपर, जब डिवाइस से यूज करके उस पर साइन यहाँ पर किया गया था, ठीक है। उसके बाद उन्होंने यहाँ पर बोला कि हम कुछ क्रेडिबल आंसर का वेट कर रहे हैं निमिनल की साइड से जो अब तक आया नहीं, कि साइबर अटैक हुआ कैसे, कितना कितना एक्सटेंट तक का ब्रीच था उनके सिस्टम पे, क्या इनसाइडर इसमें इन्वॉल्व थे, निमिनल वेबसाइट पे जेन्युइन ट्रांजैक्शन क्यों शो कर रहा था जबकि उसमें इनकरेक्ट पेलोड यहाँ पर था, साथ में फायरवॉल ने व्हाइट लिस्टेड, फायरवॉल ने यहाँ पर डिटेक्ट क्यों नहीं किया क्योंकि ट्रांजैक्शन व्हाइट लिस्टेड एड्रेस में यहाँ पर नहीं था, एंड उन्होंने फाइनल फोर्थ साइन यहाँ पर कैसे किया। तो इसके लिए और साथ में उन्होंने ये बोला कि यहाँ पर जो स्पेकुलेशन चल रही है लोगों की, दे आर पॉइंटिंग फिंगर की रॉन्ग डूइंग या मिलिशियस एक्टिविटी वजीरेक्स की तरफ से हुई, उसको लेके जो आंसर है वो यहाँ पर मिल गए। अब इसको अगर मैं आपको पूरा ओवरऑल एक्सप्लेन करूं तो बेसिकली हुआ क्या है, देखिए काम यहाँ पर यह था, मतलब बेसिकली यहाँ पर यह था, वजीरेक्स ने यहाँ पर क्या किया, उन्होंने अपना मल्टी सिग वॉलेट रखा था, ठीक है। अब इस वॉलेट के ऊपर कभी भी कोई ट्रांजैक्शन होगा तो उसके अंदर पांच साइनर्स थे, ये वजीरेक्स के साइनर्स थे, वजीरेक्स के लोग थे जिनके पास साइन करने की अथॉरिटी थी डिवाइसेस में उनके पास, जिसमें से मिनिमम तीन साइन होनी चाहिए थी किसी भी ट्रांजैक्शन के जाने के। जब वो तीन साइन करेंगे वो साइन जाएगा निमिनल के पास और निमिनल फोर्थ सिग्नेचर यहां पर कर देगा और वो ट्रांजैक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो अब जब ये तीन साइन थे, ये तीन साइन तो वजीरेक्स ने किए, निमिनल ने भी यही बोला कि तीन साइन वजीरेक्स की तरफ से आए थे और फिर फोर्थ हमने कर दिया, लेकिन हो सकता है यहाँ पर इनके डिवाइसेस या लैपटॉप जो थे ना, लैपटॉप लेजर नहीं बोला, लैपटॉप, वो कॉम्प्रोमाइज थी कि उसके अंदर कुछ हैकर ने एक्टिविटी वगैरह कर रखी हो, तो उसी को चेक कराया, इनका पता चला कि यहाँ पर लैपटॉप जो थे वो तो कॉम्प्रोमाइज नहीं थे, लेकिन इन दी एंड फिर भी इन्होंने सिग्नेचर जो थे वो किए थे। और देखिए वजीरेक्स ने पता है क्या किया, वजीरेक्स की गलती सबसे बड़ी ये है, इन्होंने फॉरेंसिक रिपोर्ट ये सारी चीजें तो करी, और सबसे वियर्ड मेरे को चीज ये लगती है, ये हमेशा ये बोलते हैं हम इंडस्ट्री बेस्ट प्रैक्टिसेस जो है सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस वो फॉलो करते हैं, लेकिन अगर आप मेरा ये वीडियो देखोगे ना जो मैंने मुदित के साथ किया था जो सी I S O, इन्होंने कंप्लीटली एक्सप्लेन किया है कि बेस्ट इंडस्ट्री प्रैक्टिस जो होती है ना सिक्योरिटी की, वो होती क्या है। और अगर आप उनको सुनोगे तो आपको रियलाइज हो जाएगा वजीरेक्स बोलते हैं नाम का हम बेस्ट सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस को फॉलो करते हैं, लेकिन एक्चुअली में कुछ करते नहीं। जैसे एक बेस्ट सिक्योरिटी प्रैक्टिस ही होती है कि जब आप crypto फंड रखते हो यूजर के कोल्ड वॉलेट में भी, तो कोल्ड वॉलेट में भी अलग अलग होते हैं, एक वॉलेट में दस मिलियन हो जाएंगे, एक में बीस मिलियन, मतलब परसेंटेज वाइज डिवाइडेड होता है, ताकि कल को एक वॉलेट भी कॉम्प्रोमाइज हो जाए ना तो सारे पूरे फंड्स नहीं जाए। वजीरेक्स की पहली गलती, उन्होंने 45% percent of crypto fund, user fund एक कोल्ड वॉलेट के अंदर रखे हुए थे। इसी कारण से जब एक कोल्ड वॉलेट गायब हुआ तो पूरे फंड चले गए, 2000 करोड़ एक वॉलेट में से छोड़े।
उसका दूसरी गलती ये, लोगों ने ट्रस्ट किया वजीरेक्स को, वजीरेक्स ने चूज किया हम निमिनल को यहाँ पर यूज करेंगे, निमिनल को उन्होंने यूज किया और इतना यूज किया और इतना ट्रस्ट किया कि उन्होंने यहाँ पर अपनी तरफ से कोई भी प्रिकॉशन नहीं रखी है। कल को निमिनल को यूज करे, उनके सिस्टम कॉम्प्रोमाइज हो गया, उनका वेबसाइट कॉम्प्रोमाइज हो गया, यूआई कॉम्प्रोमाइज हो गया, कोई गलत डिटेल दिख गया, तो हम कैसे बचेंगे? हमारे पास एडिशनल सिक्योरिटी लेयर होनी चाहिए। हम जो Hardware Wallet यूज करें, अगर उसमें प्रॉपरली ट्रांजैक्शन नहीं दिख रहे है तो फिर हमको दूसरे कोल्ड वॉलेट यहाँ पर या Hardware Wallet यूज करने चाहिए। यहाँ पर जो हैश है उनको हमको पर्सनली वेरीफाई करना चाहिए। ऐसे सिस्टम होने चाहिए जहां पर हम यूआई हम निमिनल के ऊपर देखें तो, लेकिन पर्सनली खुद भी वेरीफाई करें कि सही है कि नहीं है। जैसे हम भी खुद भी, हमको कोई अगर ट्रांजैक्शन आईडी वगैरह कुछ देखते हैं तो हम भी डाल के दस बार देखते हैं ना, ट्रांजैक्शन सेंड करने से पहले दस डॉलर भेजते हैं और चेक करते हैं। तो ये प्रिकॉशंस उन्होंने क्यों नहीं लिए? इतनी ज्यादा डिपेंडेंसी आपने निमिनल के ऊपर कर दी जो सिर्फ तीन साल पुरानी कंपनी है, मतलब आपने ब्लाइंडली उसको ट्रस्ट कर दिया कि निमिनल पे जो आएगा वो सही है। और अब ये सारी चीजें, ये जो गलतियां हैं ये आपकी तरफ से हुई, इन गलतियों को आप इग्नोर नहीं कर सकते। आप ये नहीं बोल सकते कि हमारी कोई गलती नहीं है, आप ये नहीं बोल सकते हमने तो निमिनल को यूज किया था उसकी यूआई पे हो गया। आपकी तरफ से भी सिक्योरिटी लैप्स है और आप जो बोलते हैं कि इंडस्ट्री के बेस्ट सिक्योरिटी प्रैक्टिसेस आप फॉलो करते हैं, that's a lie, it's not. वो क्लियरली सामने यहाँ पर ये शो होता है। अब यहीं पर इन दी एंड हैक तो सारी चीजें यहाँ पर हो गई, लेकिन उसका आउटकम क्या है? 45% ऑफ यूजर फंड जो है वो तो हैकर चोरी करके यहाँ पर ले गया, लेकिन यहाँ पर 55% ऑफ crypto फंड जो यूजर के बचे हुए हैं और आईएनआर, वो आप पिछले एक महीने से यहाँ पर होल्ड कर रहे हैं और पिछले एक महीने से एक ही चीज आप कर रहे हैं। आप यहाँ पर बात करते हैं हम फुली ट्रांसपेरेंट रहेंगे, जो दूसरा झूठ है आपका, आप बिल्कुल भी ट्रांसपेरेंट नहीं है, आप सिर्फ उस चीज को लेकर ट्रांसपेरेंट है जो चीज आप शेयर करना चाहते हैं। ये तो क्लियरली शो हो रहा है। आप पिछले एक महीने के अंदर बस आप रोज कुछ ना कुछ update डाल देते हैं, कभी रिपोर्ट देख रहे हैं, कभी एफआईआर फाइल होगी, कभी कंप्लेन हो गई, कभी हमने ये कर दिया। इनफैक्ट ये फॉरेंसिक रिपोर्ट का भी अनाउंसमेंट, आप अनाउंसमेंट ऑफ अनाउंसमेंट कर रहे हैं कि फॉरेंसिक रिपोर्ट जो है वो यहाँ पर हम 24, 44, 48 आवर्स के अंदर पब्लिश करेंगे और उसमें भी आपने फिर आप ये ब्लॉग डाला आज 24 आवर्स में और फिर बोल रहे हो फर्दर फॉरेंसिक रिपोर्ट जो है और आगे यहाँ पर आएगी। तो it clearly shows you are just buying time. ऐसी लोगों को चीजों में बिजी रखते रहो ये ये करके, लेकिन जो मेन मुद्दा है, जो मेन क्वेश्चन है, उसके आंसर यहाँ पर नहीं मिलेंगे। आपका यहाँ पर ये बोलना है कि मतलब आप लोग निमिनल से यहाँ पर बात कर रहे हो, उनको बोल रहे हो कि हमको भाई क्रेडिबल आंसर दो इन क्वेश्चंस के ऊपर। ऐसी कुछ क्वेश्चंस जो है ना हम यूजर्स, मतलब यहाँ पर यूजर्स जो है वो भी मांग रहे हैं। ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट, एक महीना हो गया एक ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट आपकी तरफ से नहीं आई। कितने crypto चोरी हुए, कितना उसका अमाउंट था, कितने बचे हैं, उनके एड्रेसेस यहाँ पर क्या हैं, क्या सरप्लस था वजीरेक्स के पास कि एक्स्ट्रा वजीरेक्स के यहाँ पर फंड्स थे जो उसमें हो, उससे यूजर के ऊपर से वेट जो है वो यहाँ पर हट सकता है। साथ में आईएनआर होल्डिंग कितनी थी, इन सारी चीजों को लेके कोई डिटेल आप update यहाँ पर नहीं दे रहे हो। एक महीना यहाँ पर हो गया और फिर आप बोलते हैं आप फुली ट्रांसपेरेंट हो, आपको नहीं दिखता पूरी जगह हर जगह everyone is asking for this but you are not doing it. तो कहाँ आप ट्रांसपेरेंट हो, कहाँ आप मतलब सारी प्रॉपर तरीके से कम्युनिकेशन रख रहे हो। एएमए की भी बात करें, एएमए आपने तब किया जब लोगों ने आपको फोर्स किया, और एएमए भी आपने ऐसा किया कि क्लोज्ड एएमए, जैसे आपके ट्वीट्स होते हैं। अभी तक अब आपने ओपन एएमए क्यों नहीं किया है? आप आइए crypto इंडिया पे, आप आइए चैनल के ऊपर, आप सीधे कम्युनिटी से बात करिए, क्योंकि आज के डेट में डाउट्स क्रिएट हो रहे हैं और जो कंफ्यूजन क्रिएट हो रहे हैं वो आपकी नॉन ट्रांसपेरेंसी के कारण है। अगर आप ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट पब्लिश कर देंगे तो आइडिया मिलेगा, नहीं तो उससे दस क्वेश्चन बन रहे हैं, फंड बचे भी हैं कि उसका हुआ क्या है, क्या चीज है। मतलब इतना इतना Irresponsible management of post hack incident मैंने आज तक किसी बड़े एक्सचेंज के साथ तो होता हुआ नहीं देखा। पहले भी बाकी एक्सचेंजेस के साथ हुआ है, Binance, KuCOIN, और उन्होंने जिस तरह से मैनेज किया है वो बहुत अलग लेवल का है। लेकिन जिसने वजीरेक्स जो one of the leading exchange था वो जिस तरह से मैनेज कर रहा है, क्लियरली शो करता है कि इंडिया में अभी एक्सचेंजेस उस स्टैंडर्ड पे आए नहीं है। बहुत ही मिसमैनेजमेंट और बहुत ही केयरलेसनेस यहाँ पर है। तो इंडियन गाइज यहाँ पर अभी जो है update यही है। बेसिकली एक update आपको मैं और यहाँ पर देना चाहूंगा कि वजीरेक्स के ऊपर अगर आपको याद होगा तो यहाँ पर फिफ्थ ऑफ अगस्त को एक एनसीएलटी पे पिटीशन फाइल हुआ था, तो उसी को लेके कुछ update भी है जहां पर इस पिटीशन की नेक्स्ट फाइलिंग डेट जो है, मतलब लिस्टिंग डेट जो है वो ninth of third of September को है। एंड उसको लेके update क्या है कि बेसिकली यहाँ पर एक जो मीटिंग है वो हो चुकी है, जिसमें आप देख सकते हैं ये यहाँ पर हैं जो एनसीएलटी का पिटीशन यहाँ पर हुआ है, उसके जो एडवोकेट्स हैं वो रिस्पोंडेंट यहाँ पर वजीरेक्स की तरफ से या ज़ेनमाया लैब्स की तरफ से जो यहाँ पर लॉयर्स हैं वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। एंड यहाँ पर जो ये हुआ था ओवरऑल यहाँ पर हुआ है कि ज्यूरिसडिक्शनल इशू था कि मतलब कहाँ पर किस जगह ये होना चाहिए, इसी कारण से ये जो करंट पिटीशन है इसके ऊपर नेक्स्ट डेट मांगी गई, जहाँ पर जो जिन्होंने फाइल करा है उनके जो लॉयर्स हैं उन्होंने बोला कि हमको थोड़ा और टाइम यहाँ पर चाहिए। तो ज्यूरिसडिक्शनल यहाँ पर इशू बन रहा है कि इसकी कहाँ पर केस होना चाहिए, क्या चीज़ होना चाहिए। अब इसको लेकर और डिटेल में तो आइडिया नहीं है, but this is all I can read, so this is what is happening. अब गाइज आज के वीडियो के अंदर ओवरऑल वजीरेक्स हैक को लेके यही update है। क्वेश्चन अभी भी यही है कि वजीरेक्स मतलब basically what is happening is एक महीने में जैसे अभी वजीरेक्स बोल रहे हैं कि ये हो गया वो हो गया, देखिए हैक तो हो गया, गलती तो आपकी है, कितना ही आप इग्नोर कर लो, कितना ही आप बोल दो, लोगों ने पैसे आपको दिए थे, लोगों ने नहीं बोला था निमिनल को यूज करो, आपने खुद ने यूज किया। लोगों ने नहीं बोला था कि भैया आप यहाँ पर सिर्फ निमिनल की यूआई को ऐसे ब्लाइंडली ट्रस्ट कर लो कि जो दिख रहा है वही आप मान लो, वो उस पूरी गलती आपकी। और सबसे बड़ी गलती तो ये है forty five percent of crypto fund आपने एक कोल्ड वॉलेट में रखे थे। अगर आप इंडस्ट्री स्टैंडर्ड प्रैक्टिसेस फॉलो करते सिक्योरिटी की और उसको डिवाइड करते अलग अलग वॉलेट्स में, तब भी अगर एक वॉलेट कॉम्प्रोमाइज होता तो कम से कम 2000 करोड़ तो नहीं जाते, लेकिन आपने वो भी फॉलो नहीं करा, तो गलती ये आपकी है। सबसे पहली गलती की शुरुआत जो है वो आपकी तरफ से हुई है, तो आप ही रिस्पॉन्सिबल और in the end you have to give funds back to the customer. सबसे बड़ी चीज ये, आपने जो 55% ऑफ crypto फंड लोगों के रोके हैं वो कब आप दोगे? एक महीने से लोग यहाँ पर परेशान हैं, मतलब आपको देखना चाहिए किस तरह के मैसेजेस यहाँ पर आ रहे हैं, तो प्लीज उस चीज को कंसिडर करिए। एंड अभी के लिए गाइज हम होप ही कर सकते हैं कि कुछ कॉन्क्रीट लेके अब ऐसा नहीं हो जाए नेक्स्ट ट्वीट आ जाए ये हमारी फुल डिटेल है, अब हम ये कर रहे हैं, अब हम वो करें, मतलब सारी चीजें करें लेकिन ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट जो वो पब्लिश नहीं करें, या फिर पब्लिश करें तो वो भी आधी अधूरी कर दे कि प्रॉपर तरीके से देनी जो हम मांग रहे हैं, और उसके बाद जो है मतलब यही चीज़ यहाँ पर करते रहें। बट ओवरऑल हमको एंड में आउटकम जो चाहिए अभी कम्युनिटी के लिए जो चाहिए, सबसे पहली चीज़ कि ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट कंप्लीट पब्लिश हो, जैसे मैंने बात करी। साथ में यहाँ पर crypto विड्रॉल्स को लेके भी update दें क्लियरली कि कितना टाइमलाइन यहाँ पर लग सकता है, क्या updates है अभी जो प्रोग्रेस हुई है उसको लेके, और साथ में एक ओपन एएमए करना, मतलब मैं चैनल पे इनवाइट करूंगा या ही they can host their open AMA on their channel, हम लोग जाके वहां पर क्वेश्चन पूछ सकते हैं उनसे, लेकिन एएमए ऐसे open where you take question, ऐसा एएमए मत करना क्लोज कि आप खुद ही क्वेश्चन उठा के खुद ही अपने अकॉर्डिंग कर लो, तो वो उससे कुछ होगा नहीं। तो वो क्वेश्चंस को आंसर करना ऐसे टाइम पे जरूरी है जहां पर लोगों का कंसर्न बन रहा है।
वो क्वेश्चन आंसर करना नहीं जिसका लोगों को आंसर ही, जिसको जो लोग सुनना ही नहीं चाहते हैं। लोगों को अपना पैसा चाहिए, बाकी चीज़ों से मतलब नहीं है। पैसा कब मिलेगा उसका आंसर चाहिए, पैसा कहाँ है, क्या सेफ है कि नहीं है। तो आई होप वजीरेक्स इस चीज़ को कंसिडर करेगा गाइस। अभी के लिए तो यही update है। I know it's a bad and tough situation, लेकिन don't lose hope guys. Life में क्या प्रॉब्लम्स बहुत आती हैं, जैसे अभी ये हैक वाला इंसिडेंट है, देखो लाइफ का फंडा ना यही होता है, जिंदगी में प्रॉब्लम आनी है, आज एक प्रॉब्लम आएगी, कल उससे और बड़ी आएगी, परसों उससे और बड़ी हो जाएगी, लेकिन बस ये है कि हमको उस प्रॉब्लम को फाइट करना आना चाहिए और अपने आप को बेटर प्रिपेयर करना है ताकि आगे जो है वैसी चीज़ हमारे साथ यहाँ पर नहीं हो, ठीक है। एंड कभी गिव अप नहीं करना, लाइफ का काम ही स्ट्रगल होता है, स्ट्रगल करते रहना, कभी गिव अप नहीं करना है। तो I know बहुत टफ सिचुएशन है बहुत लोगों के लिए, किसके लाइफ में कैसी चीज़ें चल रही हैं उसका कुछ आइडिया नहीं है, कौन डिप्रेशन में है किसमें नहीं है, लेकिन यहाँ पर अपने मेंटल स्ट्रेंथ जो है उसको आप स्ट्रांग रखिए, कोई गलत स्टेप मत लीजिएगा एंड, uh, स्ट्रांग लीजिए, वील बी देयर, फाइट करेंगे अपन, मैं पूरी कोशिश करेंगे यार, ट्राई करेंगे, मैं मतलब I am here, I am gonna support जब तक होगा ना, जितना होगा, जब तक कोई क्रेडिबल आंसर नहीं आ जाए। एंड आई, आई होप, मतलब मेन इन दी एंड ये है कि यार जो भी हो गया हो गया, लोगों के पैसे वहाँ पे यहाँ पर जाए, अब उसको लेके कोई सोल्यूशन जल्दी निकल के आए तो बेटर रहेगा। एंड लेट्स होप वजीरेक्स भी जो है यहाँ पर वीडियो को देखे, कुछ कंसिडर करें, ट्रांसपेरेंसी रिपोर्ट पब्लिश करें, विड्रॉल्स को लेकर update दें, और एएमए ओपन जो एएमए है वो भी करने का कंसिडर यहाँ पर करें ताकि कम्युनिटी को आंसर मिले, नहीं तो नहीं मिलेंगे तो यही डाउट्स क्रिएट होते रहेंगे जैसे अभी ओवरऑल हर जगह आपको देखने को मिल रहा है। तो गाइस आज के वीडियो में इतना ही। If you like this video do like, do subscribe and share भी कर देना वीडियो को। बाकी I will see you in the next video, तब तक के लिए bye and take care, see you guys, bye bye.